हेलो फ्रेंड्स वेल्कुम आप तो माई यूट्यूब चानल साइं खुशे क्रियेशन्स तो आज की वीडियो में आपको होली के शुरुवाल जिस चीज से होती है यानि होली के बरकुले आप कब बनाए और कब से बनाना शुरू करें कैसे बनाए वो मैं आपको बताऊंगी तो होली से 10-15 दिन पहले फागुन मास के शुक्ल पक्ष में आप किसी भी अच्छे वार को देखकर ये बरकुले बनाना शुरू कर दें अब जैसे हमारे या मारवारी कल्चर में ये प्रॉपरली औरना चुननी सब कुछ और कर एकदम 30 तेहार की तरह शुरू करे जाते हैं क्योंकि ये होली की शुरुवात मानी जाती है आप नत भी पहन सकते हैं ये देखे सभी लोग गीद गाते हुए अच्छे से भजन कीरतन करते हुए भगवान का नाम लेते हुए आप भजन सुन भी सकते हैं एकदम अच्छे से हमें ये बढ़कुले और जो भी खेल खिलोने होते हैं ये बनाना शुरू करने चाहिए तो आज वो शुरू कैसे करें वो मैं आपको पताने वाली हूँ तो ये देखे ये समान हम लेंगे ये सारा समान जो भी हमें लगेगा सबसे पहले जहां पर भी आप बनाएं आप पाटे पर भी बना सकते हैं लकडी के पाटे पर या फिर आप ऐसे जमीन पर भी मेरी तरह बना सकते हैं पहले सबसे अच्छे से धर्ती को साफ कर लें उसके बाद उस पर आप आटे से चौक पूरे ये देखें आटे और हल्दी से हमें चौक पूर्णा है कई लोग गेरो और चूने से भी पूरते हैं पर हमारे याँ ये आटे और हल्दी से ही करा जाता है तो ये देखें आटे और हल्दी से आप एक बॉक्स बना ले कुछ इस तरीके से एक बॉक्स बना ले और box बनाने के बाद इसी पर आपको हल्दी से भी outline करनी है बरकुल्य बनाने का बहुत ज़ादा महत वो होता है सभी शेतरों में ये नहीं बनाए जाते है हमारे यहांपर कैसे पूझा होती है वो मैं आपको बताने वाली हूँ हमारे हैं बड़कुले के बिना होली देहन होता ही नहीं होली का माता की पूजा में विशेश महत होता है बड़कुलो का तो ये देखें आटे के उपर हम हल्दी डाल रहे हैं चौक आप जरूर से पूर लें बाद में ये बनाना जरूरी नहीं है पर पहले हम शुब का काम शुरू करते हैं साथ बड़कुले हमें पहले बनाने हैं शुब के तो उसके लिए हम ऐसे कर रहे हैं साथ के बाद अगर समझ लिए किसी वज़े से आप नहीं बना पाए तो अटलिस्ट ये साथ तो हमारे पूजा के लिए होई जाएंगे और भी बनाने होते हैं वो सब आपको कैसे बनाना है उसका डिटेल वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा आज मैं ये बता रही हूँ आपको बढ़कुले बनाने की शुरुवात किस तरीके से करनी है अब ये देखिए कोई भी हम उचसर शुरू करते हैं तो सबसे पहले गनपती जी की पूजा करते हैं तो गनेज जी की पूजा के लिए हमने जहाँ पर भी चौक पुरा है वहाँ पर हम रोली से स्वस्तिक बनाएंगे सतिया बनाएंगे तो ये देखिए रोली से हम स्वस्तिक बना रहे हैं आप सेम चीज पाट्टे पर भी कर सकते हैं या फिर अगर समझ लीजिए आपको फर्ष खराब होने का डर है वैसे तो गोबर के दाग असानी से छूट जाएंगे बट अगर डर है तब भी आप ट्रांस्पेरेंट पन्नी बिचा ले जो भी आपका फर्ष है वहाँ पर या फिर लकड़ी के पाट्टे पर कर लें तो ये देखे इस तरीके से हम स्वस्तिक बना लेंगे इसके बाद हम इस पर गनपती जी का पूजन करेंगे और बोलेंगे कि आओ गने जी आप हमारे जो भी बड़कुले हैं अच्छे से बनवाएं हमारी जतनी भी पूजा है होली की क्योंकि आज से होली की पूजा शुरू कर रहे हम तो हमारी पूजा अच्छे से समपन हो जाए इसके बाद हम गनपती जी पर रोली चावल और मुग जरूर से चढ़ाएंगे हमारे यां हर पूजा में मूंग का विशेश महत होता है आप के हाँ भी चढ़ाते हो तो आप जरूर से चढ़ाएं इसके बाद मोली अर्पित करेंगे और कुछ फूल के पत्ते हो तो फूल भी आप चढ़ा सकते हैं गलपती जी से प्रातना करके थोड़ी सी चीनी से हम उन्हें जिमा देंगे और अब जो हमारे बढ़कुले बनाने हैं वो हम शुरू करेंगे इस जगा पर जहां पर हमने चौक पूरा है यहां पर हमें शुग के साथ बढ़कुले बनाने हैं उसके बाद बाकी के हम अलग जगा पर बना सकते हैं क्योंकि बहुत सारे बढ़कुले लगते हैं अब ये देखें आपको गाए का ही गोबर लेना है गाए का गोबर हम लेंगे और उससे हम हमारे बढ़कुले बनाएंगे अगर आप मार्किट से बढ़कुले लाते हैं तो आप 11 के दिन यानी 11 के दिन ये 7 बढ़कुले बना ले और फिर आप मार्किट से ले आए क्योंकि मार्किट में भी आजकल easily मिल जाते हैं online भी आप खरीच सकते हैं बट हमारे घर में थोड़े से तो बढ़कुले बनने ही चाहिए इसलिए आप ये 7 बढ़कुले तो जरूर से बना ले इसलिए अगर आपको बनाने शुरू नहीं भी करने हैं तो आप बस ये 7 बना सकते हैं ये देखे थोड़ा सा गोबर रखकर बस उसमें आपको बीच में छेद कर देना है अगर आपको गोबर को हाथ लगाने में प्रॉब्लम में तो आप गलफ्स पहन के भी बना सकते हैं आपको मेडिकल शॉप पर असानी से गलफ्स भी मिल जाएंगे तो ये देखे इस तरीके से हम हमारे जो 7 बरकुले हैं वो बना लेंगे इस दोराना भगवान के गीत गाते रहें भगवान का नाम लेते रहें होली के गीत गाते रहें तो ये देखे हमारे 7 बरकुले जो हैं वो बनकर रेडी हो गए हैं और आपको इस समय अपने सर पर औरनी चुन्नी जो भी आपके हाँ मतलब जरूरी नहीं अगर आप मारवारी हो तो ही आपको ये करना है आपके हाँ जो भी चुन्नी ओरते हो वो चुन्नी ओरकर आप ये बढ़कुले जरूर से बना ले पर मात्य पर आप अपनी कोई चुननी जरूर से रखे तो अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले मेरे चैनल साइंग खुशी क्रियेशन्स को भी जरूर से सब्सक्राइब करें